तब उसका फ्रेंड रोरी वहां आकर उसे जगाता है और बताता है कि तुमने इंगेजमेंट पार्टी में मेरी सिस्टर टीना को प्रपोस नहीं किया इसलिए वो बीच पर तुमारा अंतिजार कर रही है इसके बाद जोज टीना के पार चाकर उसे बात करने लगता है वो दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार करते थे वहें रोरी बीच को चेक करने चला जाता है तब ही हम देखते कि एक वाइट सार्क भी उसके पीसे जा रही ह उस समय वही पर एक और आदमी भी स्विविंग कर रहा होता है तब ही वाइट सार्क वहां कर उसे खा जाती है ये देख लाइफ गार्ड वो सभी को पाने से बाहर आने के लिए बोलता है लेकिन रोरी अपना बोर्ड लेकर काफी दूर चला गया होता है इसलिए जोज अप पहले ही वाइट सार्क रोरी के बोर्ड पर अटैक कर देती है अब जोज भी वहां पहुंच जाता है रोरी का हत पकल कर उसे बाहर निकलने वाला होता है तब ही वाइट सार्क वहां कर उसे भी खा जाती है अपने फ्रेंड को खोकर चौश बहुत दुखी होता है इसके वा वाइट सार्प का जुन्डी बीच की तरफ आने वाला है इसलिए सभी को अलर्ट रहने के लिए बोला जाता है जौस ने लाइफ गार्ड की जोड़ दी थी और एक सूपर मार्केट में जौब कर रहा था आज जौस जब अपनी जौब के लिए निकलता है तो उसे आज का मौ बहुत परिसान दिखाई देता है और बहुत सारे पक्षी समंदर की तरफ से आ रहे होते हैं यह नजारत देखकर ऐसा लगते कि आज कोई बहुत बड़ी मुसीवत आने वाली है इसके वाद जौस ग्रोसरी स्टोर में चला जाता है जहाँ पर हम जैमी नाम की लड़की को स सामान चौरी करते हुए देखते हैं इसे महां का सेक्योरीटी गार्ड देख लेता है लेकिन जैमी उससे बच्षकर अपने बॉइफ्रेंड रायन के पास चली जाती है जो उसी स्टोर में काम करता है तो नए लड़की के साथ बाकर चौप से निकाल देता है इसके बाद ज उससे बहुत प्यार करता है वहीं जो पुलिस ऑफिसर टोड जैमी को पकड़ने आया होता है वो जैमी का फादर होता है इसलिए वो जैमी को जेल जाने से बचा लेता है जोब की चकर में फैमिली को ज्यादा टाइम नहीं दे पाता है इसलिए जैमी को लगता है कि टोड उ मैनेजर उसे दिखाता है कि वहांबर कोई भी पैसा नहीं है, इस पर डायल उसे जांसे मानने की धनकी देता पर मैनेजर उसे अपने साथ एक दूसरी जगा लेकर जाने लगता है तो इसे देख लेता है और डायल को अपनी गन-पौइंट पर ले लेता है लेकिन अब डायल का मेन पार्टनर भी वहाँ जाता है और मैनेजर की असिस्टेंट जूली को गन पॉइंट पर ले लेता है इसके बाद बर टॉड को गन डॉप करने के लिए बोलता है वहें दूसरी तरफ रायन जैमी के पास जाता है उसे कार से बाहर निकाल देता है रायन उस पर गुसा करता है क्योंकि उसी की और ऐसे उसकी जॉब गई है इसलिए जैमी वहाँ से स्टोर में चली जाती है और रायन अपनी गाड़ी में जाकर बैट जाता है वहाँ पर हम काईल नाम की एक लड़की को भी देखते है जो अपनी गुर्ड फेंड हैदर के साथ मेक आउट करने के लिए यहाँ आया है दूसरी तरफ जास जै बॉस्ट रूम में होता है तभी उसे गोली चलने के हावाँ सुनाई देती है इसलिए वह भी बाहर आ जाता है जहाँ पर हम देखते हैं कि डायल के पार्टनर ने जूली को सूर कर दिया है इससे डायल अपने पार्टनर पर गुस्टा करता है क्योंकि वो किसी को भी नुकसा नहीं पहुचाना चाहता है इसके बाद डायल का पार्टनर अपने को गंट पॉइंट पर ले लेता है इससे जौस टैंसन में आ जाता है यह सब देकर वहां मौझूद सभी लोग बहुत ड़ जाते है तब यह अचाने से वो पूरा श्टोर हिलीनी लगता है लेकिन जौस, डायल, पुलिस ओफिसर टॉड और इस टीमन अभी सेफ दिखाई देते हैं इसके बाद जौस उनसे अभी कुस सेलविंग यूनिट के उपर ले जाता है जह पर जौस देखते हैं कि टॉड का पैर बूर ही तरहां से जखनी हो गया है कुछ दरबार जैमि भी पानी से बाहर आजाती है और टॉड को जिनदा देखर खुस हो जाती है तबी उसे रायन के बारे में यादाता जो सुनामी अने से पहले पनी कार में बैठा था जैमि उसे बचाने के लिए जाती है लेकिन डायल उसे मना करता है क्योंकि बाहर इसे ज्यादा पानी हो सकता है तबी मैनेजर टोड का सिस्टेंट बॉब और टीना भी पानी से बाहर आ जाती है जो और सीना के पार जाता है और उसे भी उपर ले आता है जहां टीना देखती कि कोई चीज डैड बोडी को खा रही है अब इसके बाद नायोमी की वहां जाती है और डायल उसे उपर खीच लेता है लेकिन इस एक्सिडेंट में डायल का पार्डनर मारा जाता है इसके दूसरी तरफ कायल अपनी गुर्ड फ्रेंड हैदर के साथ कार में फस गया था और दोनों हेल्प के लिए चिल्ला रहे थे वहीं पर रायन को जब हो लेषी लेखन लगते हैं लेगन टॉड जखमी होने से स्विम नहीं कर सकता था इसलिए टीना स्टी बाब मदद खोजने के लिए वहां से बाहर जाने के लिए निकलते हैं तीना और स्टीवन में आउटपुट की तरफ जाते हैं और वेर हाुस की और जाता है तब नाईय पकड़ लेती है। जैमी और टॉटू से बचाने की कोशिश करते हैं लेगे वाइट सार्ग उसकी बोड़ी के टुकड़ी कर देती है। इसके बाद उनको वहाँ पर एक बहुत बड़ी ओड़ी दिया देती है। इसे देखने से ऐसा लगता है कि किसी चीज ने उनको खाया है अब कायल भी इपनी कार के अपर पाट को खुल कर बाहर निकलता है हैदर को भी वहाँ एक बड़ी वाइट सार्क दिहाई देती है जो उनकी कार के उपर अटायक करना शुरू कर देती है वही दूसरी तरफ जोंस और बाकी लोग वाइट सार के बीच फसे होते हैं तब ही वहाँ पर हाई वाल्टिज वाली उलेक्रिक बायर भी नीचे लटक जाती है इसके पानी में टच होते ही सबी लोगों की जान जा सकती है इससे इन सब की परिसानिया दून ही हो जाती है जोस बताता है कि इसकी में सप्लाई भी एरहाउस से है इसके बाद वो सप्लाई को बंद करने के लिए वहाँ जाने लगता है लेकिन टीना उसे मना करती है लोगी उसकी बोड़ी से ब्लड निकल रहा था इसलिए वाइट सार कुछ पर अटैक कर सकती थी तब लुझ इसटीवन को एक आईटियाया आता है वो खुद को सौपिंग कार्ट का एक आर्मर में बंद कर लेता है इससे कि वाइट सार कुछ पर अटैक नहीं कर पाई जब इस्टीवन और जॉस अकेले होते हैना तब इस्टीवन जोस को बताता है कि टीना मेरी girlfriend नहीं है वो अभी भी तुम से पहले जितना ही प्यारे करती है और वो जानती है कि रूरे के मौत के जिम्मधार तुम नहीं हो खेर अब इस्टीवन को अपनी जान जोकिम में डालते हुए देख टीना इमोशन हो जाती है इसके बाद इस्टीवन ओक्सीजन ट्यूब लगा कर वेयर हाउस की तरफ जाने लगता है वो में सप्लाइच ते पहुँचने वाला होता है लेकिन ऑक्सीजन ट्यूब उतना लंबा नहीं था ये देख जोस परिसान हो जाता है तब इस्टीवन उसकी जान बचाने के लिए खुद गुद सक्रिवाइस करने का डिसाइट करता है वो अपना उक्सीजन ट्यूब निकाल देता है और वहां के में स्विच को बंद कर देता है लेकिन उसके पैर में वेट बंदा था इसलिए वो काफी कोशिस के बाद भी पाने से बाहर नहीं जा पाता और अपना दम तोड़ देता है ये देख टीना बहुत रोनी लगती है वहीं अब डायल डिसाइट करता है कि वो कभी भी चोरी करने का काम नहीं करेगा वहीं रायन काईल और हैदर की हल्प करने के लिए एक मरी हुए आदमे का हाथ काटता है और उसकी मदद से वाइट सार को को डिस्ट्रेक्ट करता है इसके बाद काईल और हैदर अपनी कार से निकल कर एक दूसरी कार तक पहुँच जाते है दूसरी तरफ जोस को वेंटी लेटर बॉक्स दिखाई देता है इसी यह वहां से होकर भाँ निकलने का प्ralण बनाता है डाहिल वहां रसनी के फस्तानी में जोस की हेल्प करता है लेकिन मैनेजर बहुत जैल्फिस था वो कहता कि सबसे पहले मैं यहां से निकलूंगा डाहिल और जोस उसकी बात माझ जाते है लेकिन वो जैसे ही वहाँ से बाहन निकलने की कुछिस करता है माँ पर बहुत सारे केकड़ी आ जाते हैं इससे मैनेजर बहुत ड़ जाता है और चिल लाने लगता है तब ही उसकी आवाज सुनकर वाइट सार्क वहाँ पर आ जाती है और उसकी बॉडी को बीर्स में से काट देती है इससे देख कर सब की हालत खराब हो जाती है अब उनको समझ में आ जाता है कि वहां से बाहर जाने का आईडिया बेकार है दूसरी तरफ हैदर को दिखा जाता है वो कायल से नाराज थी क्योंकि Kyle ने उसके डुगी को कार के अंदर ही छोड दिया था अब Ryan Kyle तक पहुंचना चाहता था लेकिन वहाँ कोई रास्ता ना पाकर वो पाइप की उपर लटक कर जाने के डिसाइप करता है वो pipe की help से वहां तक पहुँचने वाला होता है तब उसका हाल छूट जाता है और वो पानी में गिर जाता है लेकिन white shark के attack करने से पहले ही काईल उसे बाहर खीज लेता है लेकिन इस दोरान वो खुद पानी में गिर जाता है रायन और हैदर उसकी हेल्प केडने की कोशिस करते हैे लेकिन वायड सार्ग उसकी बोड़ी के टुकड़े टुकड़े कर देती है वहीं सूपर मार्केट के अंदर डायल वायड सार्ग को एक हुक में फसागर वहाँ से बाहर निकालने का ब्लैन बनाता है लेकिन इसके लिए उसे एक मीट हुक की जरूरत पड़ेगी अब जैमी किसी तरह वायट सार्क से बसते वे बूचर सेक्शन में पहुँच जाती है इसके बाद बोरस्ती में हुक और मीट का ठुगडा फजा देती है और डायर उसे वायट सार्क से बचा कर वापस खेश लेता है टीना जोस के पास आती है और उसे समझाती है कि जो कुछ भी हुआ तुम्हें उसके वारे में भोल जाना चाहिए क्योंकि उसमें तुम्हारी कोई भी गलती नहीं थी इसकर जोस कहता है कि उस दिन बीच को चेक करने की जिम्मेदारी मेरी थी लेकिन उस दिन मेरे बदले रोरी वहाँ चला गया और मेरे पहुँचने से पहले सब कुछ खत्म हो गया तीन होसे कहते कि मैं हमेसा तुमारे साथ रहूंगी इसके बाद ये लोग हमेस का टुकड़ा फसा कर पानी में डालते हैं लेकिन वायट सार्क उसे नहीं खाती तब उसमें से कर्वी नाम का आदमी कहता है कि उससे सिर्फ ताजा मीट चाहिए इसके बाद वो नायोमी को गन पॉइंट पर ले ले लेता है क्योंकि वो नायोमी को वायट सार्क की बैट यानी चारे की जैसे यूज करना चाहता था तब डायल उसे कहता है कि तुम बहुत बड़ी गल्ती कर रहे हो लेकिन वो किसी की नहीं सुनता और नायोमी की साट में उक फसा कर पानी में गिरा देता है वायट सारक उसके और तेजी से बढ़ने लगती है तब ही डायल करवियो को अपने भाले से जख्मी कर देता है और नायमी को पानी से बाहर निकालने के पाद उसे ही उपने फसागा नीचे फेक देता है इसके बाद वायट सार कुसके टुक्डे टुक्डे करके खा जाती है और हुक उसके मुमे फ़ज जाता है जिससे देख सब को यहां से बहां निकलने की एक नहीं उम्मीद मिल जाती है कहीं दूसरी तरफ हैदर रायन से कहते कि हमें कोई भी बचानी नहीं आने वाला तब रायन उसे समझाता है कि हो सकता है कि हमारे जैसे ही बाकी लोग भी ऐसे ही फसे हो तब हैदर की डॉगी बुली भी बहा जाती है इसके बाद Ryan pipe को बजा कर help की signal देता है इसे सुनकर Jamie समझ जाती कि वो Ryan है यसी वो उसे बचाने के लिए चली जाती है ये देख Todd उसकी help के लिए Josh को उसकी पीछी भेजता है इसके बाद Josh और Jamie कार पारकिंग में जाते हैं तब ये white shark उनकी और आने लगती है ये देख दोनों Todd की कार पर चड़ जाती है तब Jamie Josh से बताती कि इस कार के अंदर shotgun रखी हुई है इसके बाद Josh किसी तरहा white shark सार्ग से बचकर shotgun निकालता है और उसे मारने के लिए पानी में चेला जाता है फिर white shark जैसी एटक करने आती है Josh उसके नीचे उकर उसे सूर कर देता है जिससे उस white shark की मौत हो जाती है दूसरी तरफ बागी लोगी स्टोर से बाहर निकलने का रास्ता खोजते है लेकिन वो एन प्रेंस से एक ट्रक से ब्लॉक हो चुकी थी इसलिए डाइल फ्रक को ब्लास्ट करने का प्लैन बनाता है अब जॉस और जैमी भी रायन और हैदर को लेगर वहां जाते है इसी वीच हुक में फसी हुई white shark अग्रेसी हुजाती है और वो खुद को आजात कर लेती है ये देख जॉस सभी को पाने से बाहर जाने के लिए बोलता है क्योंकि अब डाइल भी फ्रक की बैंटरी में electricity देने वाला है जॉस white shark को सौट गन से सूट करने जाता है ये उसमें bullet नहीं थी ये देख जॉस टेजर से white shark पर अटेक कर देता है इसके बाद white shark को high voltage electricity सौट लगता है और वो मर जाती है इसके बाइल ट्रक में power supply देकरों से blast कर देता है इसके बाद वहाँ की entrance open हो जाती है और सभी लोग बाहर आ जाती है फिर ये लोग देखते कि वहाँ का पूरा सहर सुनामी की वरा से तबाह हो चुका है पूछते कि अब हम क्या करेंगे इस पर जोस कहते कि हम अब एक नई जिन्दी की सुरुवात करेंगे और आखिर में दिखाया जाता है कि जब एक bird समंधर के बहुत नजदीक से उनने की कोशिस करता है तब ये वाइट साब को से खा जाती है और ये movie पर खत्म हो जाती है तो दोस्तों अगर आपको इस movie की explanation पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को subscribe कर दीजिए बागे मैं मिलूँगा आपसी new वीडियो में Till then take care, love you, bye bye